देश में महिला पहलवानों को समर्थन देने वाले किसान नेता अब फिर आंदोलन की राह पर निकल पड़े हैं मंगलवार को किसानों ने कई हाईवे जाम कर दिये सूरज मुखी की न्यूंतम समर्थन मुल्य पर खरीब को लेकर राष्ट्य राजमाक नंबर चवालिस पर शाबाद में मंगलवार को जाम लगाए बैठे किसानों को पुलिस ने बल प्योग कर हटा दिया पुलिस ने पहले वाटर कैनन चला कर किसानों को जीटी रोड से हटाने का प्यास किया जब किसान नहीं हटे तो पुलिस ने खूब लाठियां भांजी किसानों को जीटी रोड से हटाने के बाद पुलिस ने किसानों का पीछा नहीं छोड़ा और लाठिया भांचते हुए उन्हें दूर तक छोड़ कर आई इस लाठी चार्ज में कई किसानों की घायल होने की बात कही जा रही है जाम लगाए बैठे किसानों पर लाठी चार्ज होते ही किसानों ने जिला भर में जगर जगर जाम लगा दिया किसानों ने पिहोवा, इसमाईलाबाद और जहांसा रूट पर भी सड़क की बीच और बीच ट्रेक्टर खड़े कर जाम लगा दिया बताया जा रहा है कि पुलिस हाईवे जाम ना करने को लेकर हाई कोट के ओर्डर लेकर आई थी उसके बाद किसानों को 15 मिनिट का समय दिया किया लेकिन वो नहीं हटे इसके बाद पहले वाटर कैनन और फिर लाठी चार्ज कर दिया किया पुलिस ने किसानों को वहाँ से हटा दिया है इस दोरान जम कर पत्थर बाजी भी हुई किसानों को हटाने के बाद हाईवे पर आवाज जाही शुरू करती गई इसके बाद भड़के किसानों ने हरियाना में जगा जगा हाईवे ब्लॉक कर दिये हिसार, रोहतक और कई दोसी जगा हाईवे के टोल प्लासाओं पर किसानों ने डेरा जमा लिया है कुरुक्षेत्र के में चौक पर जाम लगा दिया गया है पियोवा में भी किसानों का प्रदर्शन शुरू हुआ किसान सूरज मुखी की खरीद MSP पर करने की मांग को लेकर जहां धरना दे रही है इससे पहले भाक्यू नेता गुर्णाम सिंग चडूनी ने प्रशासन को चेतावनी दी थी कि अगर पुलिस ने बल प्रयोग किया तो पूरा हरियाना जाम कर दिया चाएगा प्रदर्शिंकारी किसानों ने दावा किया कि राजिस सरकार MSP पर सूरज मुखी के बीच नहीं खरीद रही है और उन्हें 6400 रुपे MSP के मुकाबले लगभग 4000 रुपे प्रती क्विंटल पर अपनी उपज नीजी खरीदारों को बेशने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है कुरुकशेतर में किसानों और पुलिस के बीच हुए बवाल और किसान ने ता कुर्णाम सिंग चरूनी की गिरफतारी के विरोध में हर्याना में अलग-अलग जगव सरकों को जाम किया चा रहा है लाठी चार्ट से किसान गुस्से में है और हर्याना सरकार की जम कर आलोशना हो रही है SDM कपलकुमार ने सुरज मुखी के बीच के लिए न्यूंतम समर्थन मुले की मांग को लेकर शाबाद में प्रदर्शिन कर रहे हैं किसानों से बात की उनका कहना है कि वो कह रहे हैं कि गुर्णाम सिंग चरूनी को लेकर गुर्णाम सिंग चरूनी को उनके बीच लाया जाए ये मांग जो है वो किसान लगातार कर रहे हैं और उनकी उपज MSP पर खरी दी जाए ये भी किसानों की मांग है जो गुर्णाम सिंग जी है उनको जो है उनके बीच में लेकर आया जाए MSP पे जो है वो हमारा जो है प्रचेज की जाए ये चीज़े कह रहे हैं हाँ वो कह रहे हैं ना कि उनको लेकर आओ हमारे बीच में हर्याना की कुरुक शेत्र में किसानों पर हुए लाथी चार्ज को लेकर विपक्षी पार्टियां भी बीजेपी पर हमला वर हो गई है कॉंग्रिस, इनलो, आमाद्मी पार्टिय ने राजसरकार को हर तरह से खेल लिया है पूर्मुख्यमंद्री भूपिन्दी सिंग घुड़ा ने ट्वीट कर लिखा बीजेपी जेजेपी सरकार द्वारा सूरज मुखी की MSP पर खरीद को लेकर प्रदर्शिन कर रहे किसानों पर बल प्रयोग बेहद ही निंदनिय है 6400 रुपे MSP की फसल किसान 4,455 में बेशनी के लिए मजबूर हैं क्यों? MSP की मांग करना गुना है सभी किसानों को तुरंत रिहा किया जाए और सूरज मुखी की MSP पर खरीद सुनिश्यत हो कुरुक्षेत्र में किसानों पर हुए लाठी चार्ज को लेकर कॉंगरस नीता, रंदीप सिंग सुर्जिवाला ने, हर्याना के मुख्य मंत्री और बीज़िपी नीता, मनोह लाल खटर पर जम कर निशाना साथा सुर्जिवाला ने कहा कि साज़िशे शड़ेंत्र चाले अब बरदाश्त नहीं, मोधी खटर की अतानशाही, हकोमते ये जान ले कि हम इस लूट तंत्र के खिलाफ खड़े हैं और लड़ेंगे सुर्जिवाला ने कहा कि पिये मोधी ने कहा था कि MSP कानून लाएंगे, तो कहा है, ना तो MSP कानून है और ना ही किसान को MSP मिल रहा है जब किसान विरोध करते हैं तो उन पर केवल लाठी चार्ज होता है क्या सरकार और पुलिस केवल किसानों को पीटने और उनका अपमान करने का काम कर रही है आईए सुनते हैं रंदीब सुझेवाला को जिस प्रकार से तीम काले कानून लागू कर जबरन किसान अंदोलन में साथ सो किसानों की बली उन्होंने ली जिस प्रकार से आए दिन MSP किसान को मिलता नहीं और जिस प्रकार से शहबाद कुरुक्षेतर में निर्मम लाठी चार्ज हुआ है इस से भाजपा जजपा का किसान विरोधी चेहरा उजागर हो गया है खटर साहब याद रखिएगा शहबाद कुरुक्षेतर में किसान की चाती पर पड़ी हर लाठी भाजपा जजपा सरकार के कफन में कील का काम करेगी लाला लाजपत राय की बात आज हम फिर दोहराते हैं और कहां है सरदार गुर्णाम सिंग चडूनी किसान नेता जिस परकार से उनकी पगड़ी उतारी गई हर्याना में एक सिख और एक किसान की पगड़ी को रोलना सबसे बड़ा अपमान है पुलिस ने जिस परकार से उनके कपड़े फाड़े और पिछले 24 घंटे से गुर्णाम सिंग चडूनी जी कहां है इसका पता नहीं क्या कह रहे हैं किसान सूरज मुखी के MSP की निर्धारित कीमत है 6400 रूपिया किसान को मिल रहा है 4500 मुश्किल से 5000 कहीं कहीं तो किसान क्या MSP भी ना मांगे मोदी जी ने गैरंटी दी थी MSP का कानून लाने की कहां है वो कानून ना कानून आया ना MSP मिलती और जब अधिकार मांगने किसान सड़क पर उतरने को मजबूर हो जाता है तो उसे लाठिया मिलती है क्या पुलिस का काम सरकारों का काम किसान को पीठना है उनकी पगड़ियां उतारना है किसानों ने सरकार और प्रशासन को 6 जून को नेशनल हाईवे जाम करने की जितावमी दी थी मंगलवार को किसानों के अल्टिमेटिम का अंतिम दिन था जिसके बाद भी प्रशासन इन्हें नहीं रोग पाई अब देखना होगा किस पर सरकार क्या फैसला लेती है क्या एक बार फिर से किसान अंदोलन पर उतरेंगे क्योंकि किसानों ने ये ऐलाम कर दिया है कि अब दिल्ली से बड़ा अंदोलन होगा क्या किसानों को आंदोलन पर उतरना होगा या फिर सरकार इस पर जल्द फैसला लेगी